इस वक्त हम मौजूद हैं दक्षिणी दिल्ली के चांदन होला गांव में। आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे प्लॉट खाली है और यहाँ पे कूड़े का अंबार बनता हुआ नज़र आ रहा है। देखेंगे ठीक सीधे कितने कूड़ा पड़ा होने से यहाँ के स्थानीय लोगों को कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। साथ ही यहाँ पर नाली देखें खचाखच भरी पड़ी है, जिसके कारण यहाँ पे साथ ही लेफ्ट साइड में घर स्थानीय लोग रहते हैं, उन लोगों को कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता होगा। इस कूड़े से भरने से कई तरह की बीमारियाँ पनपती होगी। साथ ही पूरे देश में, विश्व में कोरोना महामारी फैलती जा रही है। इस महामारी में एक तरफ तो पूरी दुनिया इसके चपेट में आती नज़र आ रही है और कूड़ेदान से लोगों को कितनी तकलीफ होती होगी, लोगों को कितना इस इसका सामना करना पड़ता होगा, कितनी बीमारियों का सामना करना पड़ता होगा। यहाँ के स्थानीय लोगों से बात करते हैं, इस कूड़े भरने से उन लोगों को कितनी दिक्कतें होती है। क्या नाम है आपका?
भाई साहब मेरा नाम अख्तर है और मैं यहाँ चांदन होला कुआवाड़ी मस्जिद से बोल रहा हूँ, छतरपुर। यहाँ कोई सफाई कर्मचारी आते हैं, बैठ के चले जाते हैं, काम नहीं करते, नाली नहीं खोलते, ना जो है कूड़ा उठाते हैं, ना झाड़ू लगाते हैं। अब हम मजबूर होकर हमारे घर में पानी बढ़ता है, बच्चे बीमार होते हैं, इसलिए हमें खुद करना पड़ा। चार पांच मरीज यहाँ कोरोना के हो चुके हैं।
आपने यहाँ पे किसी पार्षद या निगम पार्षद या विधायक से शिकायत की?
हमने विधायक से भी करतार से शिकायत करी, हमने जो है इस पर प्रधान से भी शिकायत करी, लेकिन कभी-कभी कोई होता है महीना में एक दिन, बाकी दिन जो है हमें ही करना पड़ता है।
कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस पूरे?
सर इसमें सारी ही दिक्कतें हैं। पानी ये ब्लॉक होकर के रोड पर आ जाता है, घरों के अंदर पानी भर रहा है, बच्चों को निकलना बड़ा मुश्किल हो रहा है और इसकी कोई कोई रेगुलर सफाई नहीं होती। बाई चांस कभी महीना बीस दिन के अंदर लोग सफाई करने आते हैं तो कोई आ गया कर गया, अदरवाइज तो ये पोजीशन होती है कि यहाँ से इतनी बदबू होती है कि लोग निकल नहीं पाते हैं। बीमारी का इतना बड़ा दौर फैल रहा है, फिर भी जो है कि इस बात की कोई तवज्जो नहीं की गई। जितने भी नज़दीकी अपने विधायक हैं, कार निगम पार्षद वगैरह हैं, इन सब की नोटिस में इस को लाया गया है, उनको बताया गया है। लेकिन जो सफाई कर्मचारी आते हैं वो कभी महीना बीस दिन में एक, एक आध घंटे के लिए को विजिट करते हैं और अपने थोड़ा बहुत बैठ के चले जाते हैं। और हम लोग खुद ही साफ़ करते हैं, जैसे कि आज हम आप, आप साफ़ करते हुए पे आप आए हैं, अगर इसका आप हम सफाई नहीं करेंगे तो एक घंटे का जो हमारे पिछले सारे पीछे पूरी कॉलोनी जितने भी मकान बने हुए हैं सबके अंदर ये पानी बढ़ जाएगा।
कितने टाइम से ये कूड़ा यहाँ भरा पड़ा है?
सर जब से ये प्लॉट कटी थी तब से मतलब रेगुलर यहाँ पे यही मतलब गंदगी इकट्ठी रहती है। यहाँ पे कोई भी मतलब नमाज़ पढ़ने जाता है, कोई भी शख्स जाता है तो इस पहले तो ये अब रोड बन गया, लेकिन पहले पूरी कवर रहती थी गंदगी से। अब ये प्लॉट खाली है, लेकिन इसमें कोई नाली नहीं बनाता, फिर सफाई नहीं होती है, जिसकी वजह से हर कोई बीमारी से इसमें इसकी जो गंदगी है उसकी वजह से परेशान है। अब बीमार पड़ते हैं बच्चे।
ये दिक्कत है सर।
तो आप लोगों को रोका नहीं यहाँ पे कूड़ा फैलाते वक्त?
नहीं, अब किस किस को रोके जी, हमारा घर पीछे है, लेकिन कोई भी आता है इसी में डाल के जाता है।
हमने यहाँ के कुछ स्थानीय लोगों से बात करी, उनका यह कहना है कि कूड़े का अंबार बढ़ने से काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। साथ ही ये लोग खुद यहाँ से घर से निकलकर यहाँ पे सफाई करते हैं और इनका ये भी कहना है कि हमने कई बार प्रशासन से गुहार लगाई, उनका किसी भी तरह से कोई भी यहाँ पर सामना नहीं देखा। कई बार इन्होंने विधायक व निगम पार्षद से भी शिकायत की, फिर भी कोई किसी भी तरह का इनका असर नहीं दिखने को मिल रहा है। आप देख रहे हैं Dilli Dastak, मैं विकास तिवारी, दिल्ली।